मैं हूं AbhisarSharma और आप देख रहे हैं Connect FM Canada with Faridoon. Stay connected.
Syncretic culture जो है India का, आ, उसको सेलिब्रेट करना बहुत ज़रूरी है।
मगर दुख की बात यहां है कि उसे सेलिब्रेट करना तो दूर की बात, उसे बर्बाद किया जाए। दो फिल्में रिलीज हुई हैं, कश्मीर फाइल्स और वो केरला स्टोरी, अधूरे सच पर बुनियाद। आप बताइए, आपने एक फिल्म रिलीज कर दी ये कहकर कि बत्तीस हजार औरतें साल में जो है वो आईएसआईएस के पास चली गई। आपका पंच लाइन इतना शॉकिंग, इतना प्रोवोकेटिव था, जनता वहां देखने चली गई। अब आपने अदालत में जाकर फिर उसको बत्तीस हजार को तीन कर दिया। But the damage was already done. I would rather watch an escapist film like Pathaan or Jawan or Tu Jhooti Main Makkaar than, you know, watch something that is hateful.
भाई अभी आपने एक मुझे बड़ी दिलचस्प सी एक कहानी बताई जब आप shah rukh khan का आप इंटरव्यू कर रहे थे और एग्जैक्टली क्या हुआ था, ये सन 2000 की बात मेरे ख्याल से थी।
चालीस मिनट का इंटरव्यू जो मैं उनसे कर रहा था वो पॉज पर रिकॉर्ड हो रहा था, यानी कुछ रिकॉर्ड नहीं। अब मेरे होश उड़ गए, मैं लिटरली कांपने लगा कि boss, you are interviewing the superstar of India and the entire interview is gone and pause. मैंने बोला अगर इनको बताऊंगा तो ये तो गाड़ी से फेंक देंगे मुझे बाहर या क्या, मुझे समझना है।
भाई आपने अभी मुग़ल आज़म का आपने जिक्र किया, मैं एक, एक इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करना चाह रहा था। अ, अभी मुग़ल आज़म जो, जो प्ले है फ़िरोज़ अब्बास खान का साहब का, ब्रॉडवे लेवल का प्ले है जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर मकबूल है। तो इस वक्त वो नॉर्थ अमेरिका में उसका टूर हो रहा है, करीबन साढ़े तीन महीने ये लोग यहाँ पर रहेंगे। ऑलरेडी काफ़ी लंबा वक्फा वो लोग गुजार चुके हैं। तो इत्तेफाक से शिकागो, शिकागो में मैं मौजूद था उनके, उनके शो में। वहाँ पर उस शो के अंदर जिस तरीके से एक दूसरे के फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट किया जा रहा था, जिस तरीके से एक दूसरे के कल्चर को सेलिब्रेट किया जा रहा था, और इतने, इतने ऑर्गेनिकली जोधाबाई और अकबर और जिस तरीके से हिंदी और उर्दू में जिस तरीके से उनके बीच में एक वार्तालाप हो रहा था, वो इतना ऑर्गेनिक था, इतना नेचुरल था। भाई आप यकीन नहीं करेंगे, शिकागो के हॉल में सीटियां बज रही थी। मतलब मुझे लगा मैं गेटी गैलेक्सी में बैठा हूँ। मैं आपसे एग्जैजरेट, मतलब it is getting a historic response यहाँ नॉर्थ अमेरिका में। आप सोचिए आज के टाइम पे थोड़ा सा जो ये इवेंट्स का बिजनेस है ये थोड़ा सा टफ हो गया है लोगों को लेकर आना। आप सोचिए पाँच सौ, पाँच सौ, छः सौ, छः सौ डॉलर के टिकट्स, मतलब ऑर्डिनरी टिकट्स लोग खरीद रहे हैं, सोचिए आप। और जो, जो हाई, हायर एंड जो टिकट्स हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। सो ये कैसे देखते हैं आपको इस, इस तरीके का जो एक, और मैंने फ़िरोज़ भाई से मैंने पूछा भी और उन्होंने इसके बारे में मैंने पूछा और उन्होंने कहा कि ये syncretic culture जो है India का, आ, उसको सेलिब्रेट करना बहुत ज़रूरी है। जो सिंथेसिस
नहीं, सेलिब्रेट करना तो जरूरी है और हमारी फिल्मों ने हमेशा उसे सेलिब्रेट किया है, हमेशा सेलिब्रेट किया है। मगर दुख की बात यहां है कि उसे सेलिब्रेट करना तो दूर की बात, उसे बर्बाद किया जा रहा है। उसे बर्बाद किया जा रहा है for a political cause, which is wrong.
आप बताइए, यहाँ इंटरनेट पर you know कुछ दिमाग से पैदल लोग हैं जो bollywood को टारगेट करते हैं। क्यों? क्योंकि bollywood ने सांप्रदायिक भाईचारे की मिसाल दी है। देखिए, bollywood या फिल्म इंडस्ट्री की अगर हम बात करें, उसकी कई खामियों पर हम चर्चा कर सकते हैं, उसके जो भी बुरे इंपैक्ट्स हैं उसकी हम बात कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। मगर लोग उसे इसलिए टारगेट कर रहे हैं क्योंकि साहब इन्हें लगता है कि उस फिल्म में जो है ब्राह्मणवाद पर निशाना साधा गया है, हिंदू हिंदू धर्म पर निशाना साधा गया है, और ये एक किस्म की कंट्रोवर्सी है उर्दू वुड द्वारा। ये अपने आप में कितनी वाहियात सोच है। मतलब ये लोग सोचिए ना, नफरत में ये लोग कहां जा सकते हैं। मैं इनसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। ये तो ये लोग अक्सर कहते हैं कि साहब देखिए फलानी फिल्म में ठाकुर को, ब्राह्मण को विलन बताया गया है, ठीक है, ये तमाम चीजें बताई जाती हैं। तो मैं उनसे पलट के सवाल पूछना चाहता हूं, अगर ठाकुर को, ब्राह्मण को विलन बताया गया है तो हीरो कौन है मुझे बताओ ना। वो हीरो भी तो कोई शर्मा, वर्मा और सिंह ही है। कितने हीरोज आप पिछड़ी जाति के दलित के देते हैं फिल्मों में? बिल्कुल नहीं देखते हैं। यानी कि अगर विलन बताया गया है, अगर उन्हें कुछ खास किस्म के लोगों को एक खास जाति से, क्यों, इसकी वजह क्या? सेवेंटीज एटीज में why was it कि सारे जो क्रूर जमींदार थे या जो विलन्स थे या जो सिस्टम को अपने हाथ में रखते थे, वो तमाम लोग जो थे वो एक खास जाति से, अगड़ी जाति से थे, बिकॉज ताकत उनके हाथ में थी। And the films were a reflection of that. जमींदार क्या, आपने कितने जमींदार निगाह डाली पिछले सत्तर साल में पिछड़ी जातियों के देखे होंगे? जमींदार तो अगड़ी जाति के थे। मैं खुद एक ब्राह्मण हूं, मैं जानता हूं कि मेरे जो परदादा थे वो कैसे जमींदार, उनकी कहानियां सुनी है मैंने, खौफनाक। तो कहने का अर्थ यह है कि अगर फिल्मों में उन्हें दिखाया जा रहा है तो बात सच है। अगर आपको ये लग रहा है कि भाई विलन जो है वो एक खास धर्म से है, तो लेट्स नॉट फॉरगेट 80% लोग वो हिंदू ही हैं। उन उन्हीं की अच्छाइयां और बुराइयां स्क्रीन पर रिप्रेजेंट होंगी। और दूसरी तरफ फिर ये ना देखें कि भाई अंडरवर्ल्ड के डॉन्स भी मुसलमानों को दिखाया जाता है और उसमें भी कोई अतिशयोक्ति नहीं है, बिकॉज आप अंडरवर्ल्ड के तमाम डॉन्स पर निगाह डालें, उनमें मुसलमानों की बड़ी तादाद है। सो you know ये जो ये जो एक सोच है, उस सोच के जरिए आप उर्दू की एक साजिश बताते हैं, आप ये तमाम चीजें बताते हैं जो गलत। फिल्में समाज का आईना होती हैं, समाज में जो घट रहा है उसे जतलाती हैं, वो उसको लेकर साजिश ढूंढना वाहियात है। और उससे भी आगे जाकर फिल्में जिन चीजों पर बेस्ड, कौमी भाईचारा, आप उसे बर्बाद कर रहे हैं। दो फिल्में रिलीज हुई हैं, कश्मीर फाइल्स और वो केरला स्टोरी, अधूरे सच पर बुनियाद। आप बताइए, आपने एक फिल्म रिलीज कर दी ये कहकर कि बत्तीस हजार औरतें साल में जो है वो आईएसआईएस के पास चली गई। आपका पंच लाइन इतना शॉकिंग, इतना प्रोवोकेटिव था, जनता वहां देखने चली गई। अब आपने अदालत में जाकर फिर उसको बत्तीस हजार को तीन कर दिया, but the damage was already done. Kashmir Files में आप कश्मीरी पंडितों की बात करते हैं, जो एक हकीकत है। एक हकीकत है कि कश्मीरी पंडितों को जो टॉर्चर किया गया था उस वक्त वहां रहने वाले उनके नेबर्स जो मेजोरिटी थे उन्होंने आंखें बंद कर दी थी, मगर उस पूरी फिल्म में जो अधूरा सच बतलाया गया, एक पॉलिटिकल पार्टी जिसने कश्मीरी पंडितों पर सियासत की, जब वो सत्ता में आ गए तो कितने कश्मीरी पंडितों को उनके रिहायशी शिविरों में जाके उन्होंने मुलाकात। A film becomes a, a, you know, a, a means of promoting a political party and its agenda to promote hate. तो एक तरफ ये फिल्म है, दूसरी तरफ वो वो विरासत है जो bollywood की रही है। मैं उस विरासत का दामन थामना चाहूंगा। I would rather watch an escapist film like Pathaan और Jawan और तू झूठी मैं मक्कार than you know watch something that is hateful. Because मैं तीन घंटे जाकर फिर अपने दिमाग में नफरत भरने नहीं जाना चाहता।
भाई अभी आपने एक मुझे बड़ी दिलचस्प सी एक कहानी बताई, जब आप शाहरुख खान का आप इंटरव्यू कर रहे थे और क्या एग्जैक्टली क्या हुआ था, ये सन 2000 की बात मेरे ख्याल से थी।
मैं उस वक्त लंदन में था फरीदून, और मुझे याद है कि लंदन, बीबीसी लंदन में था और मुझे एक प्रोजेक्ट मिला था और उस प्रोजेक्ट में मुझे bollywood की कुछ स्टोरीज प्रोफाइल करनी थी। उसका जो फोकस था कि you know film dynasty से हटकर किस तरह से एक्टर्स ने अपना मुकाम हासिल किया। तो जब मैं गया था तो मुझे याद है मैंने मनोज बाजपेयी, आशुतोष राणा, शाहरुख खान, इन सब का इंटरव्यू किया था। और और उस time if you remember Hrithik Roshan was a big phenomenon. So Shahrukh की बात मैं आपको बताना चाहता हूं। उस वक्त मैंने उन्हें फोन किया अपने लैंडलाइन से, मुंबई में जहां मैं रह रहा था, उनके फोन पर किया, उनके मोबाइल पर किया और वॉइस मेल में उनको रिकॉर्ड किया कि मैं आपसे मिलना चाहता हूं, तमाम चीजें। मुझे याद है अगले ही दिन उन्होंने मुझे कॉल बैक किया और इंटरव्यू फिक्स हुआ, हम गए और इंटरव्यू से पहले मुझे याद है मैंने काफी उनको देखा वो कैसे शूट कर रहे थे। फिर जब उनके अपने वैनिटी वैन में आए, उनके जो तमाम असिस्टेंट्स थे उनसे तमाम बातचीत हो रही थी। Now this was for radio mind, और मेरे पास स्टेट ऑफ द आर्ट एक रिकॉर्डर था। हम शाहरुख की शानदार गाड़ी में बैठे और उनके घर की तरफ जाना हमने शुरू किया। करीब 40 मिनट का सफर था और uh, मुझे लगा मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं। बात होती गई, इधर उधर की बड़ी मस्त बातें हो रही थी और मुझे याद है मुझे दिख गया कि जैसे उनका घर आने लगा तो मेरी ऐसी सरसरी सी निगाह जो है ना अपने उस पे गई, रिकॉर्डर, और मैंने क्या देखा कि रिकॉर्ड का बटन तो ब्लिंक कर रहा है मगर साथ में पॉज दबा हुआ है।
रिकॉर्डर पे, रिकॉर्डर पे।
<laughs> यानी कि 40 मिनट का इंटरव्यू जो मैं उनसे कर रहा था वो पॉज पर रिकॉर्ड हो रहा था, यानी कुछ रिकॉर्ड नहीं। अब मेरे होश उड़ गए, मैं लिटरली कांपने लगा कि boss you are interviewing the superstar of India and the entire interview is gone and pause. मैंने बोला अगर इनको बताऊंगा तो ये तो गाड़ी से फेंक देंगे मुझे बाहर या क्या, मुझे समझना है। And there were a lot of uncomfortable questions I was asking because I remember उस वक्त, uh, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी का डिबैकल हुआ था। And, uh, Shah Rukh during the interview had become a little defensive. Oh, because you're from the media, इसीलिए आपको फिल्म बेकार लगी। तो मैं बात कर रहा था उस बारे में भी, तो मैं पूछता गया, तो उन्होंने अपने ड्राइवर को टैप किया और कहा सुनना एक, एक लंबा चक्कर ले ले जरा। एंड फरीदून, हमने 15 मिनट का लंबा चक्कर लिया। चलिए, जहां मैं 40 मिनट का इंटरव्यू कर सकता था, मैंने 15 मिनट का इंटरव्यू किया। और ऑफ कोर्स वो 15 मिनट के इंटरव्यू को भी जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला था for radio and, uh, uh, digital FM, क्योंकि उस टाइम इन द ईयर 2000, uh, अब भी इनफैक्ट न्यूज जो है वो एफएम पर नहीं है, वो उस वक्त भी डिजिटल एफएम पर थी और, uh, शॉर्ट वेव पर थी, तो उसको लेके जबरदस्त रिएक्शन मिला था। But you know I had irritated him a lot in that interview, but 15 minute उन्होंने और दे दिए। और, uh, इनफैक्ट जब मैं नेक्स्ट टाइम उनसे मिला था, बहुत, uh, मैं कब मिला था उसके बाद उनसे, काफी अरसे बाद एक, एक शिखर सम्मेलन हुआ था, तो उसमें बीच में इंटरव्यू किया था। और इंटरव्यू से पहले मैंने उनसे कहा था, you know Shahrukh, मैंने जब तुम्हारे आपका इंटरव्यू किया था तो ये प्रॉब्लम हो गई थी। तो वो <laughs> उन्होंने बोला कैमरामैन को, देख लो भैया तुम्हारा पॉज में तो नहीं है। And that this interview was for TV. <laughs>
मैंने आपसे ये सवाल एक, अ, इस वजह से भी मैंने पूछा कि, अ, जो, जो मेरा पर्सनल जो एक्सपीरियंस था जब पहली बार मैंने उनका इंटरव्यू किया ओम शांति ओम के लिए, तो, अ, ये आप, आप समझ लीजिए करीबन 15 साल पहले की बात है, और 15 साल से शायद पहले, 15 साल से शायद ज़्यादा होंगे या 15 साल। अम, तो मुझे याद है कि दैट, अ, अब क्या है, मैंने ग्रेजुअली अपनी ग्रूमिंग और ये सब चीज़ें मैंने करनी शुरू करी, लेकिन उस टाइम पर I did not look, uh, like आप, आप यकीन भी नहीं कर सकते कि how, how I looked at that point of time. But एक तो उनमें एक अजीब यूनिक सी बात है कि that he makes you feel so comfortable. और मुझे करीबन 10 मिनट मिले थे जो भी उस तरीके से, but he answered the questions बहुत ही पेशेंटली एंड बिल्कुल उन्होंने रश नहीं किया और बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने आंसर दिया, and he, he was very very comforting. So ये जो एक उनकी यूनिक, अ, उनकी जो एक, अ, आई थिंक कैपेबिलिटी है बात करने के टाइम पर, अ, मीडिया से, अ, वो, वो आपने भी एक्सपीरियंस किया, मैंने भी एक्सपीरियंस किया। अब जो लेटेस्ट खबर ये आ रही है कि शाहरुख खान ने डिसाइड किया है कि वो मीडिया से बात नहीं करेंगे। Apparently, uh, he is hurt with the way Aryan's case was covered, and even apart from that the way जो एक, uh, ओपिनियन बेस्ड जो, जो I think news reportage, specially, uh, news channel का रिपोर्टाज जो आया है पिछले कुछ टाइम पे, शायद वो मुझे लगता है कि शायद उससे वो हर्ट है। कंफर्मेशन नहीं है, but this is what, uh, we have we have heard. कैसे देखते हैं आप एक शख्स जो कि जो कि बहुत कोऑपरेटिव है और वो अब अब उनका ये एक स्टैंड है?
नहीं देखिए, मुझे ताज्जुब नहीं है। लेट्स नॉट फॉरगेट जो जहर बोया गया था उनके खिलाफ, उनके बेटे के खिलाफ। I am a family man, मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरे बच्चे हैं, मेरी फैमिली है, मेरी वाइफ है। और आप भी जानते हैं कि अलग अलग मोर्चों पे किस तरह से मेरी फैमिली पर निशाना साधा गया था। And I am very emotional about it and I can understand अगर आपके बेटे पर झूठ पर अटैक किया जाता है, इतना गंदा प्रोपेगेंडा चला गया। और आप जानते हैं कुछ दिनों बाद मैंने देखा कि एक जर्नलिस्ट जो वसूली के आरोप में करीब 21 दिन तक तिहाड़ जेल में था, उसने बताया कि मैंने शाहरुख खान से बात की थी और शाहरुख खान ने कहा था कि भाई अभी थोड़ा मेरे पास टाइम नहीं है, मैं आपसे बाद में बात करूंगा। और वही जर्नलिस्ट, मैं देख रहा था कि आर्यन खान के दौरान या फिर उससे पहले रिया चक्रवर्ती, सुशांत सिंह राजपूत के दौरान लगातार वही झूठ, वही जहर, और सिर्फ इन मुद्दों पर नहीं, प्राइम टाइम में हर मुद्दे पर, हर मुद्दे पर झूठ बताना, you know पच्चीस किस्म के जिहाद हैं से लेकिन न जाने क्या क्या। जब Pathaan भी रिलीज हुई होने वाली थी तो उस दौरान भी मुझे याद है कुछ ऐसे वॉइसेस को ये चैनल्स एम्पलीफाई कर रहे थे जो उस पर निशाना साध रहे। और फिर मुझे याद है कि जब Pathaan रिलीज हो गई, जब इतनी बड़ी हिट हो गई, तब चूंकि प्राइम मिनिस्टर की सेवा करनी थी तो वो जो एक you know metaphorically prime minister को कंपेयर किया जा रहा था Pathaan के साथ कि Pathaan तमाम जो विरोध के बावजूद इतनी बड़ी हिट हो गई, प्राइम मिनिस्टर भी ऑपोजिशन के तमाम <laughs> विरोध के बावजूद जो हैं वो जो हैं हिट हैं, सुपर हिट हैं। ये दोहरे मापदंड देखिए इस तरह से, पहले आप टारगेट करते हैं, मगर जब सक्सेस हो जाती है, सक्सेसफुल हो जाती है, कल्पना कीजिए दोस्त अगर फरीदून Pathaan फ्लॉप हो जाती, तब वही लोग जो उसे टारगेट कर रहे थे वो लगातार प्राइम टाइम पे उन्हें यूलोजाइज किया जाता, उन्हें बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता। तो मैं आ, बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूं, अगर वो मीडिया को इंटरव्यू नहीं दे रहे हैं, आपकी फैमिली को टारगेट किया जाएगा तो जाहिर सी बात है। और दूसरी बात, ये मीडिया नहीं है आज की तारीख में फरीदून, मैं हर बार अपने शोज में भी कहता हूं, जो मौजूदा मीडिया है उनके लिए मेरे पास दो मिसाल। एक, 1940s में हिटलर का जो प्रोपेगेंडा मशीनरी था, गिबल्स जो थे उनका जो प्रोपेगेंडा मशीनरी था, ये लोग उस सोच के हैं। सबसे बड़ी बात, 90s में, अर्ली 90s में रेडियो रवांडा हुआ करता था। आपके जिन दर्शकों को रेडियो रवांडा के बारे में नहीं मालूम, रेडियो रवांडा में प्रेजेंटर्स शराब के नशे में बैठते थे और वो लोग रवांडा की माइनॉरिटीज को टारगेट करते। उसका नतीजा ये हुआ था फरीदून कि एक बहुत बड़ा जेनोसाइड वहां माइनॉरिटीज का हुआ था और उसमें रेडियो रवांडा का एक बहुत बड़ा किरदार था। हमारा मीडिया भी लगभग वही करता है रोज।
वो भी आ, रेडियो रवांडा और गिबल्स के सस्ते अवतार हैं और उसके अलावा कुछ नहीं। तो ऐसे मीडिया को क्यों क्रेडिबिलिटी देना, क्यों उन्हें वक्त देना? आ, जरूरत ही नहीं है शाहरुख या किसी भी एक्टर को अपने प्रमोशन के लिए मीडिया की। आज बहुत से जरिए हैं लोगों तक पहुंचने के। सबसे बड़ी ताकत तो सोशल मीडिया है। आप सोशल मीडिया के जरिए लोगों तक पहुंचिए, आपको एक फ्रेम दिखाने की जरूरत नहीं है न्यूज चैनल्स।
हमने देखा कि jawan में कोई, Pathaan में उन्होंने कोई इंटरव्यूज़ नहीं करे और पिक्चर बहुत बड़ी हिट हुई। अभी jawan में भी जिस तरीके से वो एक आस्क SRK सेशंस उन्होंने स्टार्ट करे हैं और वो फैंस के साथ में वो बात करते हैं और ख़ासा एक विटी और मज़ेदार से उनके इंटरेक्शंस होते हैं और वो वायरल हो जाते हैं। सो कैसे देखते हैं आप ये ये जो जिस तरीके के नया तरीके का एक प्रमोशन है, अगर jawan से रिलेटेड अगर हम देखें और उसमें सारी टीम पार्टिसिपेट कर रही है और ज़बरदस्त किस्म का बज़ है और कहा जा रहा है कि मे बी शायद Pathaan से भी बड़ी हिट ये पिक्चर होने वाली है। So how do how do look at it?
देखिए, नथिंग सक्सीड्स लाइक सक्सेस। अब इमेजिन कीजिए Pathaan फ्लॉप हो जाती किसी वजह से, फिर आप जो मर्जी कर लो, आप इसे नई ग्रामर दे रहे हैं, एक नई चीज जिक्र कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा, ये चीज हमें नई और इंटरेस्टिंग इसलिए लग रही है क्योंकि हमारे पास Pathaan की बैकग्राउंड और उसकी सक्सेस का बैकग्राउंड है। तो कहने का अर्थ ये है कि नथिंग सक्सीड्स लाइक सक्सेस। अगर आपको एक नई चीज दिखाई दे रही है क्योंकि ये सफल हुई है, and then let's not forget ultimately Jawan जो है वो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को सदर्न फिल्म इंडस्ट्री की भेंट है। डायरेक्टर से लेके को स्टार से लेकर म्यूजिक डायरेक्टर से लेके ultimately it's a south film. Shahrukh Khan है, इट्स अ साउथ फिल्म। और साउथ की भी फिल्में जो है आप जानते हैं ऑर्गेनिकली bollywood में जो है अपनी मौजूदगी दर्ज करते हैं, चाहे बाहुबली रही हो, केजीएफ, ट्रिपल आर, इनको लेके बहुत ज्यादा कोई ऐसा प्रमोशन यहाँ main stream main Hindi heartland में नहीं हुआ। It was word of mouth, organic. Luckily वो jawan ये है कि शाहरुख खान तो है ही, उनको लेके क्यूरियोसिटी Pathaan में थी, अब वो और पीक कर गई है because Pathaan was such a big hit, and then the rushes of Jawan are so promising. उस प्रॉमिस के चलते लोग उसे लेके बहुत क्यूरियस हैं। अब इस दौरान फरीदून आप जैसा मर्जी प्रमोशनल कैंपेन डाल दें, क्योंकि सारे जो एलिमेंट्स हैं वो सही फिट हो रहे हैं। हाँ, ऐसा ना हो, क्योंकि देखिए मैं तो नाइनटीन एटीज से सेवेंटीज से फिल्मों का स्टूडेंट रहा हूं, तो मैं जानता हूं कई ऐसी फिल्में आती हैं जिनके रिलीज से पहले बहुत जबरदस्त बज़ आता है, मगर फिर बाद में फिल्म फुस हो जाती है। आई होप कि वैसा नहीं होगा jawan के साथ, uh, मगर ultimately for the film to make a mark, to cross that thousand crores, it has to deliver in all fronts, you know, including the most crucial aspect, which is the script.